तो आइए Ruffle designer saree बनाते हैं और इसके लिए हमें तीन मीटर नेट का फैब्रिक चाहिए। ये साड़ी है हमारी साढ़े पाँच मीटर की साड़ी है और ये लाइनिंग वाली साड़ी है। तो इस साड़ी की मैं Ruffle designer saree बना रही हूँ, बहुत ही खूबसूरत। आपकी साड़ी पाँच या साढ़े पाँच मीटर की हो सकती है, जितनी हो तीन मीटर की आपको नेट का फैब्रिक चाहिएगा। और ये है मेरे पास में लेस, तो हम इसी प्रकार की किसी भी लेस का आप यूज कर सकते हैं। तो आइए स्टेप बाय स्टेप इसकी प्रोसेस देखते हैं। जितनी हमारी साड़ी की लेंथ है उसमें से हम पाँच इंच फैब्रिक नीचे से निकाल देंगे। जैसे हमारी साड़ी को डबल कर लेती हूँ मैं और इसकी टोटल लेंथ देखते हैं। हमारी साड़ी की टोटल लेंथ आती है लगभग 44 या 45। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लगभग 44 45 इसकी लेंथ है। से मैंने इसको आठ फोल्ड में कर लिया। आप देख सकते हैं एक फोल्ड, दो फोल्ड, चार फोल्ड और आठ फोल्ड। टोटल ये चार फोल्ड है। आप देख सकते हो यहाँ पे ये फोर फोल्डेड है, एक दो तीन चार, चार फोल्ड की ये हो गई और चार फोल्ड इसके नीचे, दो फोल्ड और ये दो फोल्ड, टोटल आठ फोल्ड में इसको फोल्ड कर लिया है। आठ फोल्ड में फोल्ड करने के बाद में क्या है, इसमें कटिंग करने में आसानी होगी। जो हमें नीचे का बैक पार्ट कटिंग करना है, जैसे मैं यहाँ पे पाँच इंच की लेयर लगाऊंगी। अगर आप चाहते हैं यहाँ पे सिक्स इंच की आप लेयर लगाएं तो आप यहाँ पे पाँच इंच की यहाँ पे कटिंग कर दें। पाँच इंच का वेस्टेज ये निकाल देना है हमें। तो मैं यहाँ से लेकर के देखिए यहाँ से पाँच इंच पे पॉइंट लगाऊंगी और ठीक यहाँ तक मैं इसकी पाँच इंच तक एक पॉइंट लगा करके एक लाइन ड्रॉ कर लेती हूँ। इस तरफ भी मुझे ये देखिए पाँच इंच पे पॉइंट लगा देना है, फाइव इंच। इसके बाद यहाँ से भी मैंने फाइव इंच पे पॉइंट लगा दिया है। यहाँ से भी मैं पाँच इंच पे पॉइंट लगा दूँगी और यहाँ से भी मैं पाँच इंच पे पॉइंट लगा दूँगी। सारे पॉइंट्स को हम इस तरह से मिला करके एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। इस तरह से हमारी लाइन ड्रॉ हो गई है। अब हम इसे कट कर लेंगे। ध्यान रखें पार्ट्स बिल्कुल बराबर होने चाहिए, आगे पीछे होंगे तो साड़ी छोटी बड़ी हो सकती है। जो ड्रॉ किया हुआ था पार्ट्स वो मैंने इस तरह से कट करके अलग कर लिया। देखिए इसको हमें गिराना नहीं है, इसकी भी मैं बहुत अच्छी सी रफल तैयार करके और ड्रेस में यूज करूंगी मैं इसका, ठीक है ना। इसको भी मैं नहीं गिराऊंगी। अब यहाँ पे अटैच करने के लिए जैसे मैंने पाँच इंच की रफल कट की है तो मैं यहाँ पे ये सिक्स इंच की रफल यहाँ पे जॉइंट करूंगी। तो यहाँ पे हम सिक्स इंच की रफल कट करेंगे और सिक्स इंच की रफल कट करने के लिए देखिए आपको क्या करना होगा। देखिए जैसे ये कॉर्नर की साइड है, एक रफल कटिंग करेंगे, फिर हम उसके बराबर में बिल्कुल सारी रफल कटिंग करेंगे। इस तरह से हम सिक्स इंच का पॉइंट लगाएंगे ध्यान रखिए क्योंकि नेट है इसलिए लाइन ड्रॉ करे बगैर आप ना करें ताकि आपकी जो छोटी बड़ी ना हो। इस तरह से मैंने सिक्स इंच पे यहाँ पे पॉइंट लगाया है, इसमें मैं चेंज करूँगी क्योंकि इस पे कलर दिखाई नहीं देता है, इसलिए लाल या और कलर का यहाँ पे हम चौक भी यहाँ पे हम यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से मैं सिक्स इंच के पॉइंट लगाऊंगी और एक लेयर तैयार करूँगी। सबसे पहले मैं सिक्स इंच के एक लेयर तैयार करूंगी, फिर उसके अकॉर्डिंग आप चाहे तो इस तरह से इसको फोल्ड करके चारों लेयर एक साथ में भी कटिंग कर सकते हो। चार पांच लेयर इस तरह से सिक्स इंच, इंच की फोल्ड करके और तीन चार लेयर एक साथ में भी कटिंग कर सकते हो, परंतु उसमें थोड़ी दिक्कत होती है, इसमें थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा आपको, परंतु आपकी साड़ी अच्छी बनेगी, आपकी जो लेयर है वो बिल्कुल बराबर में होगी। इसलिए मेरे हिसाब से आपको इस तरह से ड्रॉ करके ही कटिंग करना चाहिए, जिस तरह से मैं कर रही हूँ। तो इस तरह से मैं एक लेयर की यहाँ पे ड्रॉ कर लेती हूँ। जैसे मैंने लाइन ड्रॉ किए हैं वैसी पूरी लॉन्ग साइड तक हम इसको इस तरह से कट कर लेंगे। और जैसे मैंने देखो एक ये लेयर मैं जैसे बना रही हूँ ना, ठीक वैसे ही मैं सारी लेयर्स बनाऊंगी, क्योंकि इसका जो पहना है आप देख सकते हो इतना, इसके अंदर मुझे आठ लेयर बनेगी। जैसे मैं आपको बताती हूँ, ये सिक्स इंच की वन लेयर हो गई ना, फिर यहाँ पे सिक्स इंच की टू लेयर होगी, यहाँ पे हम एक पॉइंट लगा देते हैं। फिर इसके बाद सिक्स इंच की थ्री लेयर होगी, फिर यहाँ पे हम एक पॉइंट लगा देते हैं। इसी तरह से हम पॉइंट लगा करके देख लेते हैं कि हमारी कितनी लेयर यहाँ पे हमें मिलेंगी, ठीक है ना। और इसी तरह से ये सिक्स इंच की पूरी लेयर होगी। तो अब देखिए एक, दो लेयर, तीन लेयर, चार लेयर, और ये वाली पांच लेयर, और ये वाली छह लेयर, और ये वाली सात लेयर, और ये एक जो हम कट कर रहे हैं वो आठ लेयर। टोटल मुझे आठ लेयर मिलेगी यहाँ, जितना मेरी नेट का पहना है उसके अकॉर्डिंग लंबाई है इसकी तीन मीटर। फिर टोटल लेयर को हम ज्वाइंट कर लेंगे। क्या करेंगे, लेयर कटिंग करके फिर हम इनके अंदर जॉइंट करेंगे। आप चाहे तो इससे और भी ज़्यादा बड़ी लेयर यहाँ पे जोड़ जॉइंट कर सकते हैं। छः इंच की जगह आप आठ इंच की भी बना सकते हो, सात इंच की भी बना सकते हो, जैसे आपको जितनी रफल की चौड़ाई आपको चाहिए आप उतनी बना सकते हो। मुझे चूंकि मुझे छः इंच की अच्छी लगती है इसलिए मैंने यहाँ पे छः इंच की कटिंग की है, ठीक है। इसको कटिंग करके हम सब लेयर को एक जॉइंट कर लेंगे। यहाँ से इस लेयर को इस लेयर में जॉइंट कर लेंगे, इस लेयर को इस लेयर में, टोटल लेयर जॉइंट करके बहुत लंबी लेयर बना लेंगे। और उसके बाद में जो एक साइड नीचे की साइड होती है ना, वहाँ पे मैं इंटरलॉक कर लेती हूँ, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, मैंने सारी रफल को इस तरह से जॉइंट कर लिया है। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, इस तरह से मैंने सबको जॉइंट कर लिया है और नीचे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने इसको इंटरलॉक भी कर लिया है, ठीक है। अब हम इसकी यहाँ से स्टार्ट से इसको देखेंगे, इसका ऑन साइड कौन सा है, तो ये इसका ऑन साइड है, जहाँ पे जॉइंट नीचे है तो ये ऑन साइड का पार्ट्स है। यहाँ से हम इसकी रफल तैयार करेंगे। और रफल तैयार करने के लिए देखिए क्या है, ये स्टार्टिंग हमारी रफल है। यहाँ से मैं इस तरह से चुन्नट लगाती जाऊंगी इस तरह से, और इसकी मैं एक रफल तैयार, जो लॉन्ग जॉइंट की हुई है इस तरह से हम इसकी रफल तैयार कर लेंगे, एक एक सिलाई लगाते हुए इस तरह से हम इसमें चुन्नट डालते जाएंगे।
इस तरह से हम एक एक चुन्नट डालते जाएंगे, पूरी रफल को हम इस तरह से तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हो दोस्तों, मैंने यहाँ पे सारी जो रफल्स हैं वो बना करके तैयार कर ली हैं। तो अब हम अपनी साड़ी का मेजरमेंट देख लेते हैं कि हमें साड़ी रफल्स कैसे साड़ी पे स्टिच करना है। मेजरमेंट देखें, इसकी साड़ी की जो लेंथ है वो थर्टी नाइन है। हमें लंबाई थर्टी नाइन, हमारी लंबाई है यहाँ पे फोर्टी फोर और जो लपेटा हमें चाहिएगा थर्टी थ्री आ रहा है, तो यहाँ पे हम थर्टी फाइव आगे का लपेटे का छोड़ देंगे, जो हम रफल लगाएंगे एक्स्ट्रा रफल वो। अब यहाँ से हम नाभि से लेकर के जो हमारे शोल्डर होते हैं वहाँ तक आता है इसका मेजरमेंट फोर्टी टू। फोर्टी टू इसका मेजरमेंट आएगा नाभि से लेकर के शोल्डर तक। तो ये फोर्टी टू और हम इसमें जॉइंट करेंगे बैक साइड। अब आप यहाँ से देख सकते हैं बैक साइड जो हमारा पल्लू होगा वो होगा फोर्टी इंच लंबा। तो ये फोर्टी साइज और फोर्टी टू, तो एट्टी टू साइज हमारा पल्लू छोड़ देंगे। तो इसका हम मेजरमेंट लेते हैं। स्टार्ट में हम लपेटे के लिए कितना छोड़ेंगे, थर्टी फाइव इंचेज। ये हमारा स्टार्ट है। यहाँ से हम थर्टी फाइव इंच पे एक पॉइंट लगाएंगे। ये हो गया हमारा थर्टी फाइव इंच और यहाँ पे मैं ये पॉइंट लगा देती हूँ। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको ड्रॉ कर लिया है। और दूसरी चौक से आप इसको अच्छे से डार्क में कीजिएगा ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। ठीक है, थर्टी फाइव इंच हो गया एक तरफ से, ये स्टार्टिंग का साइड है। ठीक है, अब बीच का हिस्सा जो हमारी पटलियों का रहेगा वहाँ पे हम रफल लगाएंगे। जो लास्ट में होता है हमारी पल्लू का जो स्टेप्स होता है वहाँ पे हम लेंगे फोर्टी और फोर्टी टू, टोटल हो गए एट्टी टू। जैसे कि मैंने आपको नाप में दिखाया था, पहले नाभि से लेकर के और शोल्डर तक पहला नाप था फोर्टी टू और शोल्डर से लेकर के बैक साइड का पल्लू फोर्टी इंचेज, टोटल हो गए एट्टी टू। तो हम बैक जो लास्ट का पल्लू है इस तरफ से यहाँ से हम एट्टी टू छोड़ देंगे। उसके बाद में जो बीच का स्टेप्स रहेगा वहाँ पे हम रफल्स लगाएंगे पटलियों वाली, जो बीच की हम रफल्स लगाएंगे ना वो हम यहाँ पे लगाएंगे। तो अभी आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने ये सिक्सटी इंचेज का पूरा हमारा इंची टेप है, तो यहाँ पे हमारी सिक्सटी इंचेज हो गई है और यहाँ से हम ट्वेंटी टू और लेंगे। तो इस तरफ से हम और नाप लेते हैं, ट्वेंटी टू की टोटल हो जाएगी एट्टी टू इंचेज। तो यहाँ पे ये हो गया है, आप देख सकते हैं ट्वेंटी टू इंचेज। तो यहाँ पे हम एक पॉइंट और लगा देते हैं। ठीक है, अब आपको मैं मेजरमेंट बताती हूँ यहाँ से लेकर के और जो मैंने एक पॉइंट और लगाया था वो यहाँ तक का, वो आपको मैं दिखाती हूँ अभी।
तो ये हो गया मेरा लगभग टू इंच, टू मीटर का, सॉरी टू मीटर का ये स्पेस होता है। आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसको डबल देखा है आपको। आ, इस पॉइंट से ये पॉइंट जो बीच का स्टेप्स होता है जहाँ पे हम रफ्फल की साड़ी तैयार करेंगे वहाँ पे ये टू मीटर्स का होता है। तो यहाँ से हम लगभग देखिए हमारी रफ्फल है सिक्स इंच की, हम फाइव इंच ऊपर एक पॉइंट लगाएंगे और यहाँ से लेकर के जो नेक्स्ट वाला पॉइंट था टू मीटर का वहाँ तक एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। कैसे करेंगे आप देख सकते हैं इस तरह से मैं आपको एक ये ड्रॉ करेंगे, इसके ऊपर एक ड्रॉ और करूंगी मैं, वो फिर पाँच इंच ऊपर ये ड्रॉ हो गया, ठीक है। ये अब हम पहला पॉइंट लगाएंगे पाँच इंच ऊपर और दूसरा पॉइंट लगाएंगे फिर पाँच इंच ऊपर। इस तरह से टू मीटर तक हम एक लाइन ड्रॉ कर ले कर लेंगे, ठीक है। इसी तरह से मैं यहाँ पे पॉइंट लगाती जाऊंगी। ये है बीच की रफल, जो हमारी पटलियों पे रफल लगती है उसके पॉइंट्स हैं एक और फिर पाँच इंच ऊपर एक, ये दो, ये दो पॉइंट मैंने यहाँ पे लगा दिए हैं। तो देखिए ये साइड हमारा फर्स्ट का लपेटा है और यहाँ से हमारी फर्स्ट रफल और सेकंड रफल, ये हमने दो लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर लिया। नीचे हमारी रफल पूरे साड़ी पे लगेगी, यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड ये हमारी पटली वाली है। तो इसको मैंने इस तरह से आप देख सकते हैं ये ये ड्रॉ मैंने यहाँ पे कर लिया है, एक और दो ये मैंने ड्रॉ कर लिया है। और ये लगभग है बीच की दो दो मीटर के है यहाँ से लेकर के, और ये जो लगभग दो मीटर तक है, आपको दिखाती हूँ मैं पूरी, मैंने यहाँ पे इसको ड्रॉ किया हुआ है। और ये देखिए डबल रफल की यहाँ पे लास्ट में इसको यहाँ तक है, ये ये यहाँ तक है। तो यहाँ तक हम ये एक और दो रफल की स्टिक लगाएंगे, ठीक है। साड़ी को मैंने इस तरह से फोल्ड कर दिया है और यहाँ से हम देखिए ये उल्टा साइड है, यहाँ पे हम इसको लगाना स्टार्ट करेंगे। हल्का सा इसको जैसे इसको फोल्ड किया हुआ है ऐसे इसको फोल्ड कर देते हैं आगे से, और यहाँ से हम इसको स्टार्ट करते हैं। इस तरह से हम अपनी रफल को यहाँ पे जॉइंट करेंगे। साड़ी के नीचे नीचे बॉर्डर में जहाँ पे हमने फाइव इंच का बॉर्डर निकाला था वहाँ पे हम इसकी स्टिचिंग ले लेते हैं इस तरह से। आप इस रफल की चौड़ाई को एक्स्ट्रा भी कर सकते हैं और आप इतना भी रख सकते हैं, ये ज़्यादा अच्छी लगती है। अब मैंने इस तरह की काफ़ी साड़ियाँ तैयार कर ली है, बहुत ही सुंदर लगती हैं।
तो आप देख सकते हैं मैंने नीचे की साइड में रफल को इस तरह से जॉइंट कर लिया है, ठीक है। अब ये हमारी पल्लू की साइड है, इस तरफ से आप देख सकते हैं। हम इसको यहाँ से मोड़ लेंगे, यहाँ तक इसको ऐसे लगा करके, और जहाँ पे हमने इसको फोल्ड किया हुआ है वहाँ से हम इसको इस तरह से स्टिच ले लेंगे, क्योंकि ये हमें पल्लू की साइड में भी चाहिए रफल। तो इस तरह से हम इसको इसकी फोल्डिंग छोड़ करके और इसको मैं कट करूँगी। रफल स्टिच करके जो ये फोल्ड किया हुआ इसका हिस्सा है इसको हम कट करके अलग कर देंगे। पहले रफल को स्टिच कर लेते हैं। एक्स्ट्रा रफल को यहाँ पे हम कट करके इसको फोल्ड कर देंगे। यहाँ पे मैं इसको कट कर देती हूँ और इसको इस तरह से नीचे की ओर ऐसे फोल्ड कर देती हूँ। और ये अब हम इसको कट कर देते हैं। जो साइड की ये पट्टी है इसको मैं कट करके निकाल देती हूँ। ये पल्लू की साइड है। अब देखिए हम इस लेस को यहाँ से स्टिच करेंगे। ये देखिए आप, ये इस तरह से हमारी ऑन साइड हुई है, ठीक है ना। हमने ऑफ साइड से इसको अटैच किया था और ये ऑन साइड में इस तरह से उल्टी हो गई है। और ऑफ साइड भी आपकी फ्रेश रहेगी और ऑन साइड में जहाँ पे इस तरह से है इस पे हम यहाँ पे ये लेस स्टिच कर देंगे इस तरह से। ये लेस से कवर हो गई, तो हम लेस की दो सिलाई लगाएंगे, एक इस तरफ और एक नीचे की तरफ। तो हम दो सिलाई लगा करके इसको यहाँ पे स्टिचिंग लगा देंगे। इस तरह से मैं लेस से यहाँ पे स्टिच कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं हमने नीचे की साइड में पूरी रफल और लेस सहित स्टिच कर ली है। रफल के ऊपर हमने लेस भी यहाँ पे स्टिच कर ली है। ये देखिए ये ऑन साइड पे फोल्ड हुई है ना, और ये हमारी इसकी ऑफ साइड थी, ठीक है। तो इसको हमने ऑफ साइड से स्टिच लेकर के यहाँ ऐसे ऑन साइड पे फोल्ड करके और ऐसे लेस लगा दी है। अब यहाँ पे हम लेस को कट कर देंगे, इसको थोड़ा सा फोल्ड करके यहाँ पे इसको लॉक कर देंगे। अब हम पतली वाली जो है रफल लगाते हैं। अब ये जो पॉइंट लगाया हुआ है यहाँ से मैं इस रफल वाले रफल को स्टिच करूँगी फिर से यहाँ पे आप, और इसको मैं सीधा स्टिच ले रही हूँ, आप देख रहे हो ऑन साइड में, और इसको सीधा स्टिच लेंगे। जो नीचे लाइन ड्रॉ की हुई है यहाँ पे, जो आपको नहीं दिखाई दे रही है, किंतु मैंने यहाँ पे लाइन ड्रॉ की हुई है, इसके ऊपर ऊपर मैं इसकी स्टिचिंग ले लेती हूँ। इस तरह से हमें इसको स्टिचिंग ले लेना है जहाँ पे ये हमारी लाइन है।
तो यहाँ पे मैंने देखिए एक जो लेयर है वो स्टिच कर दी है, ठीक है। अब हम दूसरा जो हमने नाप लगाया हुआ था वहाँ पे हम दूसरी लेयर भी स्टिच कर लेते हैं। जो हमने पॉइंट लगाया हुआ था वहीं से, जहाँ से हमने ये रफल स्टार्ट की थी ना, यहाँ से ये देखिए यहाँ से ये रफल स्टार्ट की थी और यहाँ पे ये हल्की हल्की लाइन आपको शायद दिखाई दे रही होगी, ब्लैक सी कलर की ये वाली लाइन। तो यहाँ से हम इसके जी बिल्कुल जस्ट ऊपर से यहाँ से हम दूसरी रफल स्टार्ट कर लेते हैं। ये देखिए ये है सिंगल रफल, ये नीचे वाली रफल और यहाँ पे तीसरी रफल, ये देखिए सिंगल डबल और यहाँ से ट्रिपल। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने दोनों रफल लगा ली है और यहाँ पे हम ये वाली लेस और स्टिच कर देंगे अभी। और इसके ऊपर भी हम इस तरह से लेस स्टिच इस तरह से करेंगे, मोती हमारे नीचे की साइड में रहेंगे और इस तरह से लेस यहाँ पे और यहाँ पे हम ऊपर की साइड में स्टिच कर लेते हैं। तो ये देखिए ये मैंने तीनों रफल्स पे और लेस स्टिच कर दी है और ये हमारी रफल्स होती है जहाँ तक हमारी पटलियाँ रहती है वहाँ वहाँ तक, ठीक है। बाकी की यहाँ तक हमारी पट्टियाँ रहेगी, बाकी की सिंगल रफल चलेगी जो कि पल्लू तक हमारी होगी। तो आप देख सकते हैं लास्ट पल्लू तक की हमने यहाँ पे स्टिच कर दी है, ठीक है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसका जो मेजरमेंट बीच का है वही महत्वपूर्ण है। Thanks for watching, thank you. मिलेंगे एक नई और अच्छी सी वीडियोज़ के साथ में। Thank you.